हेलो फ्रेंड्स, अगर आप option trading करते हैं या फिर पहली बार करने जा रहे हैं तो दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा जिससे दोस्तों आपको पता चल जाएगा कि मार्केट अप जाएगा या डाउन, और इसको देखकर दोस्तों जो है आप अपनी पोजीशन बना सकते हैं call ya Put में। तो दोस्तों आप अपना प्रॉफिट भी बुक कर सकते हैं इस ट्रिक की मदद से। अगर आप भी चाहते हैं कि आप प्रॉफिट बुक करें तो दोस्तों आप जो है इस ट्रिक को ज़रूर सीख लीजिए, क्योंकि ये ट्रिक दोस्तों आपको प्रॉफिट हमेशा देती रहेगी। तो आपको ये ट्रिक को सीख लेना चाहिए। तो आपको मैं बता देता हूँ दोस्तों, option trading में आपको जब अपनी कॉल में या Put में पोजीशन बनानी होती है तो आपको वो कौन सी ट्रिक है, वो कौन सी चीज़ है जिसको आपको देखकर अपनी पोजीशन बनानी चाहिए। और दोस्तों जिन भी लोगों ने अपना डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया है तो दोस्तों आप पहले अपना डीमैट अकाउंट ओपन कर लीजिए, उसके बाद ही जो है आप option trading कर पाएंगे। डीमैट अकाउंट खोलने का लिंक दोस्तों आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और पिंड comment में आपको मिल जाएगा, वहाँ पर क्लिक करके आप अपना डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। मैंने सारे ब्रोकर का वहाँ पर लिंक दे दिया, आप जिस भी ब्रोकर के साथ जाना चाहते हैं उसके साथ आप अपना demat account free of cost और Zerotha में दोस्तों दो सौ रुपये में ओपन कर सकते हैं। तो चलिए अब आप जान लेते हैं कि वो कौन सी ट्रिक है जिससे हमको पता चल जाएगा कि मार्केट ऊपर जाने वाला है या मार्केट नीचे जाने वाला है। हम अपनी पोजीशन कॉल साइड में बनाएं, यानी कि कॉल ऑप्शन ले या Put ऑप्शन ले, ये आपको क्लियर करना पड़ेगा पहले। अगर आपने गलत पोजीशन बना ली, मार्केट का ट्रेंड जो है अप साइड का है और आपने Put साइड की पोजीशन बना ली है तो दोस्तों आपका लॉस हो जाएगा। या फिर मार्केट क्रैश हो रहा है, उसका ट्रेंड नीचे की तरफ है यानी कि डाउन की तरफ है और आपने यहाँ पे कॉल ऑप्शन ले लिया तो दोस्तों आपको वहाँ पर भी लॉस हो जाएगा। तो आपको सही एंट्री कहाँ पे लेनी है, कैसे लेनी है, किस ट्रिक को देख के लेनी है, ये आपको मैं बताने वाला हूँ। तो आप भी अगर आप option trading करते हैं और अपना प्रॉफिट बुक करना चाहते हैं तो इस वीडियो के साथ बने रहना और वीडियो को लास्ट तक पूरा देखना। तो दोस्तों इस ट्रिक को करने से पहले मैं आपको सबसे पहले निफ्टी फिफ्टी या बैंक निफ्टी में किसी भी एक के ग्राफ में ले जाता हूँ। चलो मैं यहाँ पे निफ्टी फिफ्टी में चले जाता हूँ और यहाँ पे मैं इसका एक आपको ग्राफ दिखा देता हूँ कल का। तो दोस्तों कल क्या हुआ था, जूम कर लेता हूँ मैं यहाँ पे ग्राफ को बड़ा कर लेता हूँ, यहाँ पे बड़ी स्क्रीन में कर लेता हूँ। ओके, ये देखो दोस्तों यहाँ पे अब मैं इसको पंद्रह मिनट में रहने देता हूँ, यहाँ पे टाइम फ्रेम पंद्रह मिनट का है। ओके, तो अब मैं यहाँ पे दोस्तों आपको बता देता हूँ। देखो दोस्तों कल मार्केट यहाँ पे ओपन हुआ, यहाँ पे ओपन हुआ था मार्केट। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे मार्केट सीधा भाग गया, रॉकेट की तरह भागा बिल्कुल। देखो यहाँ पे जिन भी लोगों ने यहाँ पे अपनी पोजीशन बनाई होगी दोस्तों, उन लोगों ने काफ़ी अच्छा प्रॉफिट बुक किया है, यानी कि उन्होंने अपने पैसों को तीन से चार गुना आसानी से कर लिया है। जिसने भी दोस्तों जिसने भी दोस्तों यहाँ पे पाँच हज़ार रुपये भी लगाए होंगे दोस्तों, तो उसने अपना यहाँ पे जो है पाँच हज़ार का बीस हज़ार रुपये बनाया। जिसने अपने हज़ार रुपये लगाए होंगे दोस्तों, उसने चार हज़ार से लेके पाँच हज़ार रुपये तक का यहाँ पे प्रॉफिट बुक किया है। जिसने एक लाख लगाए दोस्तों, उसने यहाँ पे चार से पाँच लाख रुपए का प्रॉफिट बुक किया है। तो दोस्तों अगर आपने भी ऐसे मोमेंट को मिस कर दिया है तो इस वीडियो के साथ बने रहना। ऐसा मोमेंटम कब आता है ये आपको मैं बताने वाला हूँ और आपको ये भी बताऊंगा कि किस चीज़ को आपको देखनी चाहिए जिससे आपको मार्केट का ट्रेंड जो है पता चल जाएगा कि मार्केट अप साइड जाएगा या डाउन साइड जाएगा। तो ये ट्रेंड चेक करने के लिए आप जो है अपनी कॉल साइड में या Put साइड में एंट्री बना सकते हैं। अगर आप इसको देख के बनाएंगे दोस्तों तो आप जो है प्रॉफिट बुक करेंगे, आपको भी प्रॉफिट होगा, आपको लॉस नहीं होगा।
तो दोस्तों आपको मैं यहाँ पे एक चीज़ दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखो मार्केट का जो ट्रेंड था दोस्तों वो कंटिन्यूसली दोस्तों डाउन की तरफ जा रहा था। यहाँ पे देखो दोस्तों बिल्कुल कंटिन्यूसली डाउन की तरफ यहाँ पे मार्केट का जो ट्रेंड था दोस्तों यहाँ पे नीचे गिर रहा था, बार बार मार्केट नीचे गिर रहा था। ये देखो ये नीचे गिर रहा था। लेकिन दोस्तों कल ऐसा क्या हुआ कि मार्केट ऊपर चले गया? ऐसा कल क्या हुआ दोस्तों? दोस्तों ऐसे मोमेंट को आपको कभी भी मिस नहीं करना चाहिए। जब भी दोस्तों मार्केट ऊपर जाता है या मार्केट नीचे जाता है तो ये मोमेंट दोस्तों बहुत बढ़िया आते हैं। यहाँ पे आप अपने पैसों को दोस्तों डबल तिबल चार गुना आसानी से कर सकते हैं। तो ऐसे मोमेंट को आपको मिस नहीं करना है और ऐसे मोमेंट को दोस्तों चेक करने के लिए आपको एक चीज़ चेक करनी पड़ती है। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने आपको ग्राफ में ये बता दिया है कि मार्केट कंटिन्यूसली नीचे जा रहा था, यानी कि क्रैश था। उसके बाद ऐसा क्या हुआ कि मार्केट सडनली दोस्तों उस दिन ऊपर चले गया, यानी कि कल के दिन ऊपर चले गया। तो अब जिन भी लोगों ने दोस्तों यहाँ पर अपनी पोजीशन बनाई दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे जिन भी लोगों ने अपनी पोजीशन बनाई वो लोगों ने काफ़ी अच्छा पैसा बनाया है। और दोस्तों जिन्होंने ये मोमेंट मिस कर दिया था तो उन्होंने यहाँ पे अपनी पोजीशन बनाई होगी, तो उन्होंने यहाँ पर भी अपने पैसे को लगभग डबल कर लिया। यहाँ पे बनाई होती तो दोस्तों यहाँ पे उन्होंने चार गुना आसानी से अपना पैसा कर लिया है। तो अगर आपने भी दोस्तों यहाँ पे इस मोमेंट को मिस नहीं किया होता और यहाँ पे आपने ऊपर की तरफ यानी कि अप साइड का यहाँ पे आपने कॉल ऑप्शन लिया होता तो दोस्तों आपने भी काफ़ी अच्छे पैसे बनाए होते। लेकिन ये पता कैसे चलता है कि मार्केट ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा, किस साइड की हमको पोजीशन लेनी है, कॉल ऑप्शन लेना है या Put ऑप्शन लेना है। तो option trading करने से पहले आपको पहले इन सब चीज़ों का एनालाइज करना कर लेना चाहिए, उसके बाद ही जो है आप कॉल और Put में अपनी पोजीशन बनाएं। तो इसको चेक करने के लिए दोस्तों मैं आप चल लेता हूँ यहाँ पे अपनी ऑप्शन चेन में, वहाँ पे मैं आपको समझाऊंगा। तो उसको समझाने के लिए मैं यहाँ पे इसको बैक कर लेता हूँ और यहाँ पे दोस्तों मैं अपनी ऑप्शन चेन में चले जाता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे ये एक्सपायरी डेट है। तो जिस भी एक्सपायरी पे दोस्तों आपको यहाँ पे option trading करना है तो आप वो एक्सपायरी पहले सबसे पहले यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। उसके तो यहाँ पे मैं दोस्तों 6 अक्टूबर का यहाँ पे एक्सपायरी सिलेक्ट कर लेता हूँ। और दोस्तों यहाँ पे अब मैं आपको दिखाता हूँ कि मार्केट उस कल के दिन ऊपर क्यों गया था। तो इसको चेक करने के लिए दोस्तों आपको चले जाना है OI में। तो यहाँ तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको दिख जाएगा इसका प्राइस और यहाँ पे इसका OI। अब दोस्तों आपको प्राइस पे ना जाकर आपको OI पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको OI चेक करना है। अब दोस्तों मैं आपको पहले ये क्लियर कर देता हूँ यहाँ पे कॉल OI क्या होता है और Put OI क्या होता है, ये आपको मैं पहले क्लियर कर देता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कॉल का OI और यहाँ पे Put का OI। तो पहले हम कॉल OI को और Put OI को अच्छे से समझ लेते हैं। दोस्तों जब भी कॉल OI के अंदर ज़्यादा लोग होते हैं तो दोस्तों हमको क्या करना है, जैसे कॉल OI के अंदर ज़्यादा लोग हैं तो हमको यहाँ पे Put ऑप्शन लेना है। ओके, तो जब कॉल साइड में दोस्तों OI ज़्यादा बढ़ जाता है तो हमको Put ऑप्शन लेना है और Put साइड में दोस्तों OI ज़्यादा बढ़ जाता है ये Put साइड का OI है दोस्तों, ये Put साइड का OI. ओके, अगर ये OI ज़्यादा यहाँ पे दिखता है तो आपको क्या करना है, आपको कॉल साइड में अपनी एंट्री बनानी है। तो आपको ये क्लियर हो गया। यहाँ पे बिल्कुल इसका अपोजिट है। अगर आपको कॉल ऑप्शन लेना है तो आपको Put का OI ज़्यादा चेक करना है कि Put का OI ज़्यादा होना चाहिए, तभी आपको यहाँ पे उसके स्ट्राइक प्राइस पे आपको एंट्री लेनी है कॉल साइड की। और अगर दोस्तों कॉल साइड का OI ज़्यादा है तो यहाँ पे आपको Put में एंट्री लेनी है, तो यहाँ पे आपको ये देखना पड़ता है। ओके, तो दोस्तों अब आपको यहाँ पे क्लियर हो चुका है कि कॉल OI और Put OI क्या होता है। मैंने आपको बता दिया है कि जब कॉल का OI ज़्यादा होगा तो आपको Put में एंट्री बनानी है, और जब Put का OI ज़्यादा होगा तो आपको कॉल में एंट्री बनानी है। सिंपल सा फंडा है दोस्तों, ये आपको क्लियर हो चुका होगा। मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। ये देखो, कल जो दोस्तों मार्केट है ना, मार्केट यहाँ पर सोलह हज़ार आठ सौ के लगभग, यानी कि सोलह हज़ार आठ सौ बाईस पे लगभग यहाँ पे कल मार्केट था, ठीक है, यानी कि परसों की क्लोजिंग थी ये, और कल यहाँ पे लगभग ओपन हुआ था मार्केट सोलह हज़ार आठ सौ से कुछ ऊपर ओपन। अब दोस्तों ये देखिए, ये जितने भी लोग थे ना दोस्तों, ये सारे के सारे दोस्तों पहले यहाँ पर बैठे हुए थे, यहाँ पर बैठे हुए थे। जब ये लोग यहाँ बैठे हुए थे तो ये मार्केट को गिरा रहे थे। ओके, अब ये मार्केट के यहाँ पे आ गए हैं, अपनी पोजीशन उन्होंने कॉल OI से निकाल दी है और Put OI में बैठ गए हैं। तो जब ये Put OI में बैठे तो ये मार्केट को ऊपर लेके चले गए। ओके, अगर यही बंदे दोस्तों वापस से कल Put वाले OI वाले कॉल वाले OI में आ जाते हैं, यहाँ पर अपनी एंट्री बना लेते हैं, यहाँ का OI ज़्यादा होगा तो दोस्तों ये क्या करेंगे, मार्केट को नीचे गिराएंगे, मार्केट को नीचे गिराएंगे। ओके, यहाँ पे आपको ये फंडा क्लियर हो चुका है कि जब जब Put का OI दोस्तों कॉल से काफ़ी ज़्यादा होता है तो मार्केट जो है दोस्तों अप ट्रेंड में जाता है, यानी कि ऊपर जाता है, तो अपनी आप पोजीशन जो है कॉल ऑप्शन में बना सकते हैं। और दोस्तों जब कॉल OI के अंदर कॉल राइटर ज़्यादा बैठ जाते हैं तो मार्केट जो है दोस्तों नीचे जाता है। तो ये आपको क्लियर हो चुका है। तो आपको दोस्तों कॉल OI को और Put OI को चेक करना चाहिए कि आप option trading करें या अपनी कॉल या Put में एंट्री बनाएं। तो अभी क्या है, सभी लोगों ने यहाँ पे अपनी Put वाले में OI में लेके बैठे हुए हैं। यहाँ पे देखो Put में यहाँ पे सब लोग बैठे हुए हैं। अब ये कहाँ तक बैठे हैं दोस्तों, ये सत्रह हज़ार पचास तक ही बैठे हैं। इसके बाद दोस्तों लोगों का जो है इससे मार्केट को ऊपर नहीं जाने देना चाहते, यानी कि ये सत्रह हज़ार पचास से मार्केट को वो ऊपर जाने नहीं देना चाहते। अगर ये लोगों की यहाँ पे और बढ़ जाएगी तो सत्रह हज़ार पचास से ये लोग जो है मार्केट को ऊपर जाने नहीं देंगे, क्योंकि दोस्तों यहाँ तक ही बैठे हैं। इसके बाद यहाँ पे सत्रह हज़ार सौ पे ये देखो यहाँ पे सब लोग माइनस कट रहे हैं ना, लेकिन यहाँ पे दोस्तों ये प्लस में है उनसठ हज़ार तीन सौ सैंतालीस और यहाँ पे कितना है तिरपन हज़ार दो सौ उन्नीस। अगर ये उनसठ हज़ार वाले लोग यहाँ पर आ जाएंगे सारे के सारे उठकर, या इससे आधे भी आ जाएंगे, तो मार्केट दोस्तों सत्रह हज़ार सौ तक भी जाएगा।
ओके, अब इनको यहाँ पे आना बाकी है, तब जाकर दोस्तों ये मार्केट का जो प्राइस है सत्रह हज़ार सौ यानी कि सत्रह हज़ार सौ के पार जा सकता है। लेकिन अगर इन लोगों ने अपनी पोजीशन काट दी, जितने भी यहाँ पे Put वाले राइटर हैं दोस्तों, ये लोग अपनी पोजीशन को काटेंगे और यहाँ पे अपनी पोजीशन बना लेंगे यहाँ पे, तो दोस्तों क्या होगा, यहाँ पे मार्केट जो है डाउन साइड जाएगा, नीचे गिरता चले जाएगा। ओके, तो नीचे की तरफ जाएगा। तो ये यहाँ पे आपको चेक करना होता है जब, लेकिन आपको ये भी चेक करना ज़रूरी है कि कहाँ तक लोग, कहाँ तक, कहाँ तक राइटर बैठे हुए हैं। अगर ये आपको पता नहीं चलेगा तो यहाँ पे देखो राइटर जो है यहाँ तक ही बैठे हैं, यहाँ तक बैठे हैं, ये यहाँ पर यहाँ तक। सत्रह हज़ार एक सौ पचास पर यहाँ पे देखो, यहाँ पे नौ हज़ार सात सौ सैंतीस लोग बैठे हैं और यहाँ पर लगभग इसका जो है डबल से थोड़ा कम यहाँ पे इतने लोग बैठे हैं। तो यहाँ पर कॉल राइटर नहीं चाहते, ये जो सोलह हज़ार दो सौ इक्यासी कॉल राइटर है ना, वो नहीं चाहते कि मार्केट जो है सत्रह हज़ार एक सौ पचास से ऊपर जाए। ऐसे ही यहाँ पर दोस्तों अठारह हज़ार कुछ हैं और यहाँ पे उनहत्तर हज़ार, इसका लगभग कितना, चार गुना तो हो गया होगा लगभग लगभग। तो यहाँ पे ये सत्रह हज़ार दो सौ से मार्केट को ऊपर जाने नहीं देना चाहते। ऐसे ही दोस्तों यहाँ पे देखो सत्रह हज़ार दो सौ पचास, सत्रह हज़ार तीन सौ, तो ये लोग नहीं चाहते, ये वाले कॉल वाले जो राइटर हैं, ये देखो सब लोग इनसे ज़्यादा बैठे हैं यहाँ पे, ये दो हज़ार ही है, यहाँ पे चौदह हज़ार है, यहाँ पे सात हज़ार ही है, यहाँ पे चौवन हज़ार है। ये लोग नहीं चाहते कि मार्केट, अब दोस्तों अगर ये ये जितने भी यहाँ पे राइटर बैठे हुए हैं यहाँ पे, जो मार्केट को इस लेवल से ऊपर नहीं जाने देना चाहते, तो वो लोग दोस्तों अगर यहाँ से कट के अपनी पोजीशन को काटने लगेंगे और यहाँ आ जाएंगे ना, इसमें आ जाएंगे, Put राइटर में जाके बैठ जाएंगे, Put में बैठ जाएंगे, यहाँ पे राइट कर देंगे, तो दोस्तों ये लेवल भी टूटते चले जाएंगे, ये भी टूटते जाएंगे और ये सत्रह हज़ार दो सौ सत्रह, ये सत्रह हज़ार सौ, सत्रह हज़ार एक सौ पचास, सत्रह हज़ार दो सौ, सत्रह हज़ार दो सौ पचास, तीन सौ, ये सारे लेवल दोस्तों यहाँ पे ब्रेक होते जाएंगे, ब्रेक होते जाएंगे और मार्केट जो है दोस्तों बिल्कुल इनके लेवल को तोड़ता चले जाएगा। दोस्तों जब भी आपको अपनी पोजीशन बनानी है तो आपको OI चेक करना है, किसका OI यहाँ पे ज़्यादा है, किसका कम है, किस लेवल पर दोस्तों OI ज़्यादा है कम है, ये आपको चेक करना है और उसको देख कर ही दोस्तों आपको अपनी पोजीशन बनानी है। अब दोस्तों मार्केट में क्या होता है, कई बार जो है बैड न्यूज़ भी आ जाती है और गुड न्यूज़ भी यहाँ पे मार्केट में आ जाती है। ठीक है, अब सब लोग यहाँ बैठे हुए हैं मार्केट को ऊपर ले जाने के लिए, यानी कि Put राइटर बैठे हैं मार्केट को ऊपर ले जाने के लिए। लेकिन अगर कोई मान लो बैड न्यूज़ आ गई तो मार्केट में क्या होगा, ये सारे राइटर यहाँ से अपनी पोजीशन को काटेंगे, उनको न्यूज़ आ जाएगा, उनको पता चल जाएगा कि मार्केट अब गिरने वाला है क्योंकि बैड न्यूज़ आ चुकी है, तो वो सारे यहाँ पे आ जाएंगे, अपनी कॉल के यहाँ पे कॉल में आके बैठ जाएंगे, कॉल राइटर करके बैठ जाएंगे, तो मार्केट फिर है ना दोस्तों डबल फोर्स के साथ नीचे जाएगा। ओके, और अगर मार्केट में गुड न्यूज़ आ जाती है तो मार्केट क्या करेगा दोस्तों, ये सारे जो भी राइटर हैं अपनी पोजीशन को यहाँ से काटेंगे, जो गिराने में लगे पड़े हैं वो काट के यहाँ आ जाएंगे, यहाँ पे आएंगे और मार्केट फिर दोस्तों डबल फोर्स के साथ ऊपर जाएगा।
अब ट्रिपल फोर्स के साथ भी दोस्तों मार्केट ऊपर जाता है और ट्रिपल फोर्स के साथ भी दोस्तों मार्केट नीचे गिरता है। अब कैसे दोस्तों, ये तो हो गए मार्केट के न्यूज़ के ऊपर और जो कॉल राइटर होते हैं और Put राइटर होते हैं इनके ऊपर। और हम को लोग कौन होते हैं दोस्तों, हम लोग होते हैं रिटेलर। अब हम दोस्तों न्यूज़ पर और जो ये कॉल राइटर और Put राइटर होते हैं, हम इनको देख के ही अपनी पोजीशन बनाते हैं call ya Put में। जब ये लोग यहाँ पे बैठ जाएंगे दोस्तों, जिस पोजीशन में ये बैठेंगे, जहाँ पर ये चाहेंगे, जहाँ पे ये मार्केट को लेके जाएंगे दोस्तों, हम भी इनके साथ चलेंगे। जब हम भी इनके साथ चलेंगे दोस्तों तो मार्केट जो है दोस्तों ट्रिपल फोर्स के साथ ऊपर या नीचे जाएगा, जैसी भी मार्क-, जैसी भी मार्केट में गुड न्यूज़ या बैड न्यूज़ आती है। तो दोस्तों अब आपको यहाँ पे क्लियर कट समझ में आ गया होगा कि मार्केट में हमको अपनी कॉल की या Put की एंट्री कब बनानी है। हमको सबसे पहले OI चेक करना होता है। हम OI चेक करेंगे, जिस साइड का OI हमें लगेगा कि बहुत ज़्यादा OI है तो दोस्तों हम उसको उसी तरीके से ट्रीट करेंगे, उसी तरीके से यहाँ पे हम अपनी call ya Put में एंट्री बना।